जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की यह वीडियो GK टॉप 15 क्वेश्चंस पर आधारित होगी। ऐसे एग्जाम में एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन, साइंस से लेकर हमने हर क्वेश्चन को यहां पर मेंशन किया है। मात्र 8 से 9 मिनट के अंदर ये वीडियो में क्वेश्चंस को धुआं धुआं करना है। पहला क्वेश्चन, वह कौन सा जीव है जो पलकें नहीं झपकाता है? ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार ट्रेंड हुआ है और सिंपल भी था, क्योंकि इस क्वेश्चन से आपकी आधारशिला है। बोले सर कैसे? क्योंकि अगर हम देखें इस जीव को तो यह है भैया मछली, और मछली का यूज हर प्रोटीन में होता है, मछली का यूज हर आपके मेडिसिन में होता है, इसलिए इस क्वेश्चन को साइंस के तौर पर बेहतरीन माना जाता है। मछली की बात करें तो यहाँ पर इसके गिल्स जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, जहां से आप सांस की बात करते हो, ऑप्शन जाएगा थर्ड के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर सेकंड, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दिल से धन्यवाद। GURUJI WORLD आपका परिवार है, हर बहन हर भाई हर गृहिणी अगर नए आए हैं, पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब करें सुपर फास्ट वीडियो के लिए। आंसुओं, आंसुओं का मतलब जब आप रोते हैं या आंख से आंसू आते हैं तो कौन सा पदार्थ घुला रहता है? साइंस का जबरदस्त क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अब ध्यान दीजिएगा किस आंसुओं की बात करें जो टीयर्स होते हैं इसमें NaCl, और NaCl भैया कौन सा होता है? हम कहेंगे सर नाम नमक जो होता है, सामान्य नमक। तो सिंपल सी बात है, ऑप्शन जाएगा ए के साथ, ठीक है, याद रखना है। समुद्र में कौन सा जो है, अ, नमक अमूमन तौर पर होता है? तो दोस्तों ये आप कह सकते हो NaCl होता है, सोडियम क्लोराइड की बात कर सकते हैं, ऑप्शन जाएगा ए के साथ। सब्सक्राइब करने के लिए दिल से धन्यवाद। यहां पर बेल आइकन है, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, लोहे पर जंग, जंग का मतलब है रस्ट लगती है। लोहे पर जंग लगने का कारण क्या है? जब भी लोहे से दो क्वेश्चन आते हैं, एक तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या लोहे पर जंग जब लगती है तो उसका वजन घटता है, उसका वजन बढ़ता है, या कोई चेंजमेंट नहीं होता है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, याद रखना है कि लोहे पर जब जंग लगती है तो वजन बढ़ता है या घटता है? बढ़ता है। कभी भी आप ये ना लगाएं कि लोहे पर वजन अगर जो है घटेगा जब जंग लगेगी, तो रस्ट जब होगी तो उसका वजन हमेशा बढ़ेगा। बहुत से बच्चे ये सोचते हैं कि भाई जंग तो खा लेती है, कम हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा डी के साथ, ऑल एबव के साथ चला जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। इंसुलिन की खोज किसने करी है? वेंटिंग ने, डोमेक ने, रोनाल्ड रॉस ने, हार्वे ने। इंसुलिन की खोज करने वाले मिस्टर बेंटिक, यहां पर ऑप्शन जाएगा ए के साथ, यानी हम बेटिंग एंड बेस्ट भी मारते हैं। बेटिंग एंड बेस्ट में बेटिंग जो नाम आता है वो बेंटिंग के ऑप्शन से रिलेट करेगा, इसलिए परेशान ना हो। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? अर्जुन पुरस्कार कौन से प्लेस पर दिए जाते हैं, किस क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए दिए जाते हैं? तो आपको बता देना चाहते हैं कि जब अर्जुन पुरस्कार की बात करेंगे तो खेल कूद के लिए कलिंग पुरस्कार विज्ञान के लिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के लिए, ग्रैमी अवार्ड सिनेमा, जैसे संगीतज्ञ के क्षेत्र में, तो कलिंग यहाँ पर, ज्ञानपीठ यहाँ पर, अर्जुन यहाँ पर, और सिनेमा में बहुत सारे आते हैं, ठीक है, फाल्के साहब आता है, बहुत सारी चीजें हैं। डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? जवाब दीजिएगा। ऐसा कौन सा जीव है दोस्तों जो पक्षियों का राजा कहलाता है? कमेंट करें फटाफट, हम इस क्वेश्चन को करेंगे आगे आने वाले कुछ सेकेंडों में। डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो आंसर जाएगा भैया फुटबॉल के साथ, ऑप्शन जाएगा सी के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन और एट लिया है ज्योग्राफी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन। भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? लॉक कीजिएगा, चंद मिनटों में, चंद सेकेंडों की बात करें, सबसे पहले आंसर दीजिएगा। भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आंसर जाएगा एरेस्टोथनीज के साथ, ऑप्शन जाएगा किसके साथ? सेवंथ का ए हो जाएगा। सब्सक्राइब करें फटाफट, यहां पर हर बहन हर भाई हमारा परिवार है। क्वेश्चन नंबर एट, भूगोल के लिए ज्योग्राफी का, देखिए जियोग्राफी जो होती है ना उसका नाम होता है भूगोल। अब एक क्या है कि जियोग्राफी के लिए जियोग्राफी का एक शब्द है, उसका प्रयोग किसने किया, वो भी दोस्तों इरेस्टोथनीज के साथ, यानी आंसर क्या चला जाएगा, डी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन, दो अक्षांशों के बीच समय का अंतर कितना होता है? बहुत उम्दा प्रश्न है, ज्योग्राफी से है तो दोस्तों बताना चाहेंगे ग्लोब होता है और अक्षांश रेखाएं वो होती हैं जो आपकी पूर्व पश्चिम की बात करते हैं, यानी ये पड़ी लाइनों को अक्षांश रेखाओं की बात करते हैं। इनके बीच का जो अंतर होता है हम कहेंगे सर चार मिनट की बात करते हैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा किसके साथ, नाइन का सी हो जाएगा। चार मिनट हमेशा आप याद रखें, पंद्रह मिनट नहीं मारेंगे। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर टेन, टेन नंबर देखिएगा, जवाब दीजिएगा। जी हाँ, बहुत बढ़िया, क्या बात है। लावड़ी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो लावड़ी दोस्तों अगर हम देखें यहां पर चला जाएगा किसके साथ, लावड़ी जो है हमारा महाराष्ट्र के साथ है, इसलिए ऑप्शन नंबर जाएगा सी के साथ। क्लियर है, लावड़ी महाराष्ट्र के साथ है। महाराष्ट्र की जो सीमा की अगर हम बात करें तो मुंबई हमारा क्षेत्र महाराष्ट्र की बात करता है, यहां पर है। क्लियर है, हम आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ लॉक करेंगे। नेक्स्ट वन की बात करें, यहां पर आंसर गलत टाइप हो गया, माफी चाहेंगे, ऑप्शन फोर नहीं होगा, चलिए कोई बात नहीं। गरबा कहां का नृत्य है? गरबा बहुत लोकप्रिय नृत्य है, किस राज्य का है? लॉक कीजिएगा। क्या आप इस राज्य से आते हैं, क्या आप इस राज्य से आती हैं? जवाब दीजिएगा। आपका स्टेट कौन सा है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, गुजरात, कहां के हैं आप? उत्तराखंड। जवाब दीजिएगा फटाफट। तो दोस्तों यहां पर अगर हम बात करें, क्या मध्य प्रदेश से हैं? Comment fast. यहां पर अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर इलेवन की, गरबा कहां का नृत्य है? तो गुजरात के साथ, ऑप्शन ए के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन गुजरात की राजधानी है? कौन गुजरात की राजधानी है? जवाब दीजिएगा। तो बहुत सारे बच्चे बी और डी में, मैंने पिछली बार इस क्वेश्चन को लिया था तो बहुत सारे बच्चों को लगा कि सर ऑप्शन बी होगा। बिल्कुल यार, सिंपल सा चिंदी सा प्रश्न है, आंसर जाएगा डी के साथ। यहां पर चलेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह पर, स्वतंत्र भारत में पहला बजट किसने पेश किया था? तो स्वतंत्र भारत में पहला बजट कौन पेश करने वाला है दोस्तों? आरवी राय, जीवी मावलंकर, बलिराम भगत, हुकुम सिंह। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा किसके साथ? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, जीवी मावलंकर के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर चौदह, जी हाँ, पक्षियों का राजा किसे कहा जाता है? गिद्ध, कछुआ, मछली, बाज। तो इस क्वेश्चन में भी बहुत बच्चे परेशान होंगे कि सर गिद्ध लगाएं या बाज लगाएं। तो यार सिंपल सी बात बता देना चाहते हैं, अगर गिद्ध लगा रहे हैं तो क्वेश्चन का सत्यानाश, अगर बाज लगा रहे हैं तो पक्षियों का राजा बाज माना जाता है। याद रखना मेरे भाई मेरे लाल, गिद्ध को मत मारना। ऑप्शन नंबर फोर के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अधिकेंद्र शब्द किससे संबंधित है? चैनल को सब्सक्राइब कर लें राष्ट्रहित में। GURUJI WORLD आपके भविष्य की बेहतर कामना करता है, हर वीडियो हर दिन एक बेहतर कम समय के अंदर। अधिकेंद्र शब्द, अधिकेंद्र को हम कहते हैं एपी सेंटर कहते हैं, ठीक है। अधिकेंद्र और उद्गम केंद्र ये सभी भूकंप से संबंधित हैं। भूकंप का पैमाना क्या है? भूकंप का पैमाना है रिएक्टर स्केल है, ठीक है ना। ये भी आपको याद रखना है। ऑप्शन जाएगा ए के साथ। दोस्तों यहां पर ऑप्शन ए लगाएंगे। सभी बहनों ने इस वीडियो का, सभी भाइयों ने इस वीडियो को लॉक, यहां पर लॉक किया होगा, बेहतरीन तरीके से एंजॉय किया होगा। पंद्रह में कितने क्वेश्चन सही है कमेंट करिएगा और अपना शहर कमेंट करें, अपना गांव कमेंट करें कि आप किस जिले से आते हैं। Love you guys, thanks for watching video. GURUJI WORLD hit करें, लाइक को, लाइक को जरूर प्रेस करें। वंदे मातरम।